हेलो नमस्कार वेलकुम टो आवर चैनल लिटिल एंजिस ग्रूमिंग केट्स आज हम आपको छोटे बच्चों को खेल खेल में कैसे उनके फाइन मसेंस डेवलप्मेंट बेंटर डेवलप्मेंट और आई कोडिनेशन कैसे करेंगे इसके बारे में हम बताएंगे आज हम इन के बारे में भी बताएंगे वैसे तो बजार में कई एस ग्रूप के खिलोने मिलते हैं आज हम कुछ ऐसे खिलोने लेकर आए हैं जिसके द्वारा आप अपने बच्चों का और डान डेवलप्मेंट करवा सकते हैं इसे टोडलर रिंग्स कहते हैं ये टू से लेकर फोर यर् इस पहले स्वेंन करके बचों को दिखाना जीए ताकि बचा उसे देखे इसे प्रापर तरीके से शीक्वेंस वाइस कर सके पैले बच्वेंस घुद दिखाएं कि सब से पहले हमें बड़े सरकल को डालना है उसके वे इसके बाद उसके थोड़े चोटे फिर इस तरह से कई बार क्या होता है बक्चा बिल्कुल ही कि सिक्वेश में नहीं डाल पाता है फस्सट हाई जिक्ष झाला है oggi है फोकर चे purpose Bruce तील कॉर्द यह मत बनता है किन अटींस के दौर शाषे डाला सिख जाता है तो और अब बच्चों के खेलने के लिए बहुती लाइट वीट का है बच्चा इसली हैं यह वाशुबल भी है और यदि हम इसको दोते हैं तो इसमें कोई कलर भी निकलता इसलिए नॉन टॉक्सिक है यह इसली भी सेफ है ताकि यदि बच्चा खेल-खेल में किसी को मार भी देता है तो यह किसी को लगेगा भी नहीं और वह इसली हैंडल भी कर सकता है उस चीज़ खेलता है वह पहले बच्चा गलत तरीके से इसको डालेगा पहले हो सकता है वह छोटे रिंग पहले डाले फिर उसकी बाद बड़े रिंग्स डाले लेकिन पैरेंट्स की रस्वांस्पिल्टी कि होनी चाये के उसको ठिक ठीक ठ्रकाश किंग से डालना सिखा सके है और उसको सीवंस्वाइज पहले बढ़ा उससे थोड़ा चोटा उस्की छोटा फीर उससे चोड़ा और उससे छोटा इस तरह से में सीवेश्म में डाल ना शिक ऑ martial wus जब बच्चे छोटे रिंग्स खेल लेते हैं उनकी डवलप्मेंट हो जाती है तब उसके बाद हम बड़े रिंग्स देते हैं ताकि इनकी मसल्स को और प्रॉपर तरीके से डवलप हो सके और जब यह करना सीख जाते हैं तो इस गेम को भी वे असानी से कर लेते हैं कि बच्चे का प्रॉपर डवलप हो जाता है फाइंग मसल्स और कुछ बच्चे जो बड़े हो जाते हैं तब इन्हें बड़े दिंग्स देते हैं ताकि उनकी डवलप्मेंट और हो सके और इसमें बच्चा कांटिंग भी और ज्यादा सीखता है इसमें जिरों से 9 तक ही बात करें चोटे बचों के बाद करें चोटे बचों की बॉल्स की कम ड़े होता है और उनके कि फिंगर्स भी छोटे-छोटे होते हैं इसलिए वो धीरे-धीरे करके छोटे-छोटे उंगलियों से इसको एक के ऊपर लगाना से जब यह दोनों ट्वाइस वैसे तो एक साथ ही आते हैं लेकिन हम जो खिलाना होता है तो हम इसको इसको दो भागन डिवाइट कर लेते हैं इस चोटे कंतों ए बड़े बच्छों की लिए और फिर इनन्य बड़े बच्छों को तो हम लोग Color Concepts पुरा सिखा दिया जाता है इस तरह की ट्वाइस के द्वारा हम बच्चों को Color Concepts भी ठिक तका से सिखा सकतें जैसे परपल बारेड यहलो औरेंज है और इसके नंबर कॉंसेट से ठीक तरका से डिलफ होते हैं जैसे वह कांटिंग सीख जाता है वान टू थी फोर फाइफ शिक्स सावर एक नाइन टेफ बैसिकली यह खिलोंने लाइट वेट के होते हैं इसली वाशिबल होते हैं और इनमें कलर भी नहीं निकलता यदि बच्चा यदि कलर उनकी नहीं को खेलता है तो उसमें कलर भी उसके हाथ में लगते हैं और यदि मुव में डालता है तो मुवी भी कलर जाते हैं और यह इसली हैंडल कर सकता है और इसके द्वारा बच्चा ब जैसे कि यह है लुड़ेन का लकडी का इस लखडी वाले है नॉट वासिवाल इसके सरफ डेस्टिंग होती है और यह आप इसमें देखो अपने बच्चों बताने दो को यह एगा यह बुड़ेन का तो है मगर इसमें कलर भी है इसमें जैसे सब में चार कलर दे रखाए यहलो रेड बलू ग्रीन इससे तरह इसमें चार कलर रहे हो Sum 1 जंद लो यहलो ब्लू ग्रीन ठ्रैट यहलो बलू ग्रीन ठ्रै अब हो बन्यot bill बच्चों के लिए चिसके झिससे बचा आराम से चलिये और वैसकी बजाहर में जाऊ इसको भी हाडट वाले होते हैं, इसको बाक्ट्द करते हैं, यह बहुत गर्दी करते हैं, यह बिलकुल छोटे नॉर्मल बच्क को ली होते हैं, अब यह जैसे क्या एगा, यह स्क्सकimento मचलस, बैच है। और जब बच्चा ये जब दाले इसको गुड़ेन के इसको कुलोन को आपने ये तो बता जिए कि भाई ये ग्रीन कलर करे अब साथ साथ आपको ये बताने देखो ये वाला और इसका साइड तो इसको स्कुर्ण ना कि इसमें डालना है सरकल में जब ये बच्चा दालेगा त दो उसने एक कलर के साथ बोलना है ग्रीन है लू है रेड है और यॉल्वा। इसके साथ बच्चों को दिस्तों ग्राठाना है तुरैक्टैंगल वाले में दालना है। च Whereas it's last time. चुल्फभास का प्रियंगल वाले को वैंब है फेला शुन्ति में दालना है। जोड सकते हैं उससे और भी कुछ क्रेटिविटी इसमें कर सकते हैं इससे बच्चों का माइंग ड़लाफ होता है और इसका बच्चों का आई कोडिनेशन भी होता है यह इतनी भी गेंश है यह वाश्विल है इसली हैं यह नॉन टॉक इदि बच्चा गलती से मूह में डाल लेता है तो इसमें कोई खलर निकलने कोई चांस नहीं होता जब बच्चा इस खिलोने से खेलना स्टार्ट करता है तो पहले तो यह मैट की तरह बनाता है इसको इस तरह से एक दूसरे के साथ पुल की तरह बना दिया कभी वह ट्रैंगल की तरह बना दिया कभी वह इसतरह से सुक्यर की तरह बना दिया और इस तरह से वह रोटेट करता हुआ यहसं के लिखियों िपड़ला जाता है और different colors को भी वह सीख जाता है इस तरह से बच्चे को scaling में बहुत ही इंड्रेस्ट आता मार्केट में कुछ इस तरह के खिलोनफे मिलते हैं जैसे यह Elphin Shape कर ए इसको नीडल और अंत्र करते हैं बच्चे इस गोल के अंदर डालते हैं एक तरफ से फिर दूसरी तरब से इसको और तिस तरह से करते करते भुषे को आगे पिछे माते जाते हैं और आंग इस तरह से को बड़ा मजा आता है। ये में एक सारे होआज में डाल डालका। एल एक ज्सित अब कर यह बनता है बच्चों के फान में मर्क में करना सीख चुल अ कि छो डालता है पहले तो बच्छ बढ़ी मुश्किल से सब डालता है जब इसका coordination फीच प्रकार से हो जाता है तभी जाकि यह असानी से डालना से जाता है यह बेट्स इतने बड़े इसलिए हैं ताकि बच्चा मुझ में इसको निगल ना सके और यह washable भी है और टाइम टाइम से इसको हम wash कर सकते हैं नौन टाक्सिक है इसमें कोई भी कलर निकलने के कोई चांस लेंगा है जब यह पूरा इस रोप में बच्चे बीड्स को पिरो देते हैं तब हम इन्हें बोलते हैं बच्चों काउंट करो इसे 1, 2, 3, 4 इस तरह से बच्चे काउंटिंग करना भी सिकते हैं प्लस इसमें कलर को आइडेंटिफिकेशन करना भी सिकते हैं जैसे ग्रीड, ब्लू, वाइट, रैड, येलो जब हम इसे पूछते हैं कि बच्चे इसमें येलो कलर बताओ तो वह ठीक बटा से उसको बता बाते हैं कि पूछ बच्चे को 1, 2, 3, 4 इस तरह से बच्चे इसमें बटाओ की बीट्स को भी बनाते हैं जाते हैं जैसे क要कि आपने 24 साल तक कि बच्चे उते हैं जैसे कि यह elephant है यह horse है और ज्यादा तर कोशिश करें कि ज्यादा बड़े बड़े जो kloners से अच्छे जो ऐसे kloners रखें कि जो बच्चों को पकड़ में हो और इन ट्वाइस में बच्चों के अललक साइस की पकड़ बनती है वो और यह बच्चे जो ट्वाइस को बहुत ही कर चाहिए का आप मार्केट में घुमने जाओ चाहिए घर में और साथ में लेकर सोता है चाहिए हमने तो कहीं बार देखा कि एरोप्लेन तक में बच्चे ले जाते है जातर हमने देखा जो हमारी गल्स प्यारी प्यारी चोड़ी चोड़ी बच्चिया है उन लोगों को जा ब्रिच्ट को पहर संसे पहर इसके बाद किया हुरस कि यूण समय सब्सक्राइब या बार पाइब करता है कैसे ही नहीं होता है कैसे चलता है तो उल्द TAK-TAK. उनलता ही वास नहीं हो डिखाष्ट ध्रक है. वैसे को कैमपा कोला का ट्रक है इस तरह के खिलोने पसंद करते हैं और जो बाइस होते हैं जाएतर उनको जैसे यह कुछ ट्रॉइस है जिसे बॉलिंग बॉल कहते हैं और इसके अलावा बैट्स भी होता है बैट्स पकड़ेगा छोटा बच्छा तो छोटा वाला प्लास्टि में देखा कि हम डिफ्रें घ्राइश के द्वारा वं फॉलिंग हों सब्सक्रों के द्वारे बच्चों को सफ्राइट के द्वारा हगा Hyundai here in Mcad grand surrender डलवाब करवा सकते हैं इनने शेप कॉंसेप्ट डलवाब करवा सकते हैं और उनमें डिफेंट इमाजिनेशन और क्रेटिविटी डलवाब करवा सकते हैं सो प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल ठाइंक यू जय हुआ